नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat, मैं हूं अभिषेक मिश्रा। क्या jdu में सब कुछ ठीक चल रहा है, खासकर तब जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस बात को लेकर सफाई दे दी कि उन्होंने rcp singh को बधाई दी है। आप जानते हैं केंद्रीय मंत्रिमंडल विस्तार के बाद जिस तरह से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बधाई नहीं दी थी और माना जा रहा था कि rcp singh से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नाराज चल रहे हैं। rcp singh ने खुद ही एक सीट यानी कि एक मंत्री पद को लेकर फैसला कर लिया, जिससे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नाराज हैं। rcp singh ने अपने फैसले की जानकारी पार्टी नेताओं को दी, बल्कि उनसे सलाह मशवरा नहीं किया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सफाई जरूर दी है, लेकिन अब भी इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि jdu में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, बल्कि jdu के अंदर खाने भीषण तनातनी चल रही है। खासकर नंबर दो की एक सियासी जंग भी jdu के अंदर चल रही है। upendra kushwaha जो jdu संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं और rcp singh जो केंद्र में मंत्री भी हैं, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं, दोनों के बीच एक टकराव चल रहा है। इसकी वानगी एक बार फिर देखने को मिली है। दरअसल 18 जुलाई को पार्टी के पदाधिकारियों की एक बैठक होनी है, jdu के पदाधिकारियों की एक बैठक Patna में होनी है jdu दफ्तर में, और उसके लिए 10 जुलाई को एक पत्र जारी किया गया जिसमें इस बात का जिक्र था कि बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष rcp singh इस बैठक को संबोधित करेंगे वर्चुअल तरीके से। लेकिन उसके बाद 15 जुलाई को फिर एक पत्र जारी होता है इस बैठक को लेकर, जिसमें इस बात का rcp singh का कहीं नाम नहीं है, इस बात का कहीं जिक्र नहीं है कि rcp singh वर्चुअल तरीके से इस बैठक को संबोधित करेंगे, बल्कि इस बैठक में, बैठक को लेकर इस पत्र में ये जानकारी है कि upendra kushwaha जो jdu संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं वो इस बैठक को संबोधित करेंगे। पहले भी टकराव के संकेत इस वजह से भी मिलते रहे हैं कि upendra kushwaha ने एक भी बैठक अटेंड नहीं की पार्टी की, और खासकर उन बैठकों को तो बिल्कुल अटेंड नहीं किया जिसमें rcp singh अध्यक्षता कर रहे होते थे। rcp singh बतौर बतौर पार्टी के अध्यक्ष पार्टी दफ्तर में बैठक करते थे, upendra kushwaha उन बैठकों में शिरकत नहीं करते थे। upendra kushwaha से यह सवाल भी पूछा गया था कि आप इन बैठकों में शिरकत क्यों नहीं करते। उन्होंने कहा था कि देखिए, पार्टी के ऐसी कोई बैठक नहीं है जिसमें पार्टी के बड़े नेता शामिल हों, अगर ऐसी कोई बैठक बड़ी बैठक होगी तो उसमें हम शामिल होंगे। तो कल भी उन्होंने एक बयान दिया कि संगठन सुस्त पड़ा हुआ है। तो upendra kushwaha सधे शब्दों में से ही बार बार rcp singh को आईना दिखा रहे हैं। upendra kushwaha के बयानों से या फिर jdu के अंदर के राजनीतिक घटनाक्रम से ये लगता है कि upendra kushwaha और rcp singh के बीच का बीच टकराव है। ये टकराव आने वाले दिनों में कौन सी तस्वीर दिखाएगा वो देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन इतना जरूर है कि jdu के पदाधिकारियों की बैठक को लेकर jdu के अंदर की राजनीति गर्मा गई है। jdu के अंदर जो टकराव चल रहा है वो खुलकर सामने आ गया है। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।